सो हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल। तो आज की वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कि किस तरह से आप among us को खेल सकते हैं। ठीक है गाइस, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिसको among us खेलना नहीं आता है। तो आज की वीडियो में मैं गेम प्ले भी दिखाऊंगा, साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरह से आप among us को खेल सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो among us खेलने के लिए आपके पास यहाँ पर तीन ऑप्शन आते हैं, एक होस्ट का, एक पब्लिक का, एक प्राइवेट का। तो यहाँ पर कोड डालकर आप चाहें तो एक रूम क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको होस्ट बनना है तो आप एक गेम क्रिएट कर सकते हैं, उसमें ऑनलाइन प्लेयर्स जो होंगे वो अपने आप आएंगे आपको ज्वाइन करने के लिए। तो जब आप इसको पहली बार खेलेंगे तो ऊपर आपको यहाँ पर नाम दिख रहा होगा जो कि मेरा नाम है। उसी तरह से आपको भी अपना नाम क्रिएट करना होगा। उसके बाद जो है आप यहाँ पर कोई सा भी गेम ज्वाइन कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको होस्ट और प्राइवेट को अभी छोड़ देना है। अब जब आप नए हो तो यहाँ पर आप पब्लिक को चूज़ कर सकते हो। तो पब्लिक वाले के नीचे फाइंड गेम लिखा हुआ है, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना होता है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे गेम मिल जाएंगे जिसमें आपको ज्वाइन करना होता है। तो यहाँ पर देख सकते हो गाइस, 10-10 प्लेयर वाले गेम्स हैं जिसमें आप देख सकते हो 5 लोगों ने ज्वाइन कर लिया, 4 लोगों ने ज्वाइन कर लिया। तो इसमें आपको किसी पर भी क्लिक कर देना है। उसके बाद आप उसमें ऑटोमेटिकली ज्वाइन हो जाओगे। साथ ही साथ ऊपर आपको इम्पोस्टर का ऑप्शन दिखेगा। गाइज यहाँ पर इम्पोस्टर वो होता है कि जो कि खूनी होता है। ओके, तो आप अगर इम्पोस्टर बनते हैं तो आपको जितने भी क्रूमेट हैं उनमें से सभी को मारना होता है, वो भी सभी से बचकर। यानी कि अगर आपको कोई प्लेयर अकेला दिखता है तो उसको आपको वहां पर जाकर किल करना होता है। तो ये बहुत ही ईजी गेम है और बहुत ही मज़ेदार गेम है। और साथ ही साथ किल करने के बाद जो डिस्कस होता है तो उसमें आपको अपना इल्ज़ाम किसी दूसरे पर लगाना होता है कि वो मैं नहीं हूँ, वो किसी और ने किसी को मारा है। ठीक है, तो इस तरह से आपको इसमें ब्लेम करना होता है। तो इस तरह से ये गेम होता है जिसके बाद आप जीत जाते हैं। साथ ही साथ ऊपर आपको तीन मैप का निशान भी दिख रहा है, तो अगर आप जिस मैप में खेलना चाहते हैं उसको भी चूज़ कर सकते हैं कुछ इस तरह से। ठीक है गाइस, तो चलिए अब हम गेम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम किसी भी एक गेम को मतलब ज्वाइन करते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे गेम दिख रहे हैं आपको, उसमें से किसी एक को ज्वाइन करना है। तो ये देख सकते हो ये वाला फुल हो चुका है, तो इसलिए मैं इसमें ज्वाइन नहीं हो पाया। तो आप इसमें से कोई दूसरा भी चूज़ कर सकते हो। तो चलिए हम भी चूज़ करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो गाइज, फाइनली मैं गेम में आ चुका हूँ। अब जैसे ही आप गेम में आते हैं तो आपको किसी को ये नहीं बताना है कि आप क्रूमेट हो या इम्पोस्टर। तो अभी आपको ना इसमें बताया जाएगा कि आपको चुप रहना है, आपको ये बात किसी को नहीं बताना है। ठीक है, तो हम देखते हैं हम क्या बनते हैं। क्रूमेट बनेंगे तो हमको इन सब के साथ कोई टास्क कंप्लीट करने होंगे, जो कि इसमें आपको टास्क दिए जाते हैं छोटे-छोटे। और अगर मैं इम्पोस्टर बनता हूँ तो मेरे को किसी को नहीं बताना है, मैं चुपके से जाकर किसी को भी मारूंगा जब वो अकेला मुझे नज़र आ जाएगा। तो यहाँ पर मेरे को इम्पोस्टर बना दिया गया है। ठीक है गाइस, तो मैं इनमें से ना किसी को ना मारूंगा जब वो मेरे को अकेले में मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये लोग टास्क पूरा करने गए हैं और साथ ही साथ ये ढूंढेंगे भी कि कोई किलर तो नहीं है। तो मेरे को इनके सामने नहीं मारना है। जब मेरे को कोई अकेला दिख जाए जिसको कोई तीसरा पर्सन ना देखे तब मेरे को उसको मारना है। तो अभी तो यहाँ पर बहुत सारे घूम रहे हैं, तो कोई मुझे अकेला मिलेगा ना तो उसको मैं मारूंगा। ठीक है, तो इम्पोस्टर का मतलब किलर होता है। तो ठीक है, तो मेरे को किसी एक को मारना है। तो चलिए देखते हैं कि कौन मेरे हत्थे आता है। ठीक है, तो यहाँ पर गाइस देख सकते हो मैं अभी भाग भागे जा रहा हूँ, इनको दिखा रहा हूँ कि मैं किलर नहीं हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पर टास्क वगैरह भी कंप्लीट तो नहीं कर सकता क्योंकि मैं किलर हूँ। जो क्रूमेट होता है वो टास्क कंप्लीट करता है। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे टास्क दिए जाते हैं, तो उसके बारे में भी मैं आपको बाद में बताऊंगा, पर पहले मैं किसी को मारना चाहता हूं। तो यहाँ पर कोई अकेले में मिल जाए तो उसको मैं किल कर दूं। तो ये बंदा अकेला में मिल गया और मैंने इसको मार दिया, ठीक है। तो फाइनली हमने इसको मार दिया है। और कैफेटेरिया में ये देखो किसी ने डिस्कस का अलार्म बजा दिया है। तो अब हमें डिस्कस करना है। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, मैंने उसको मार तो दिया है, मैंने किल तो कर दिया है, पर मेरे को ब्लेम किसी और पर लगाना है। तो ये जो मैसेज वाला बॉक्स दिख रहा है ना आपको बगल में, आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पर डिस्कशन करनी होती है। तो यहाँ पर देख सकते हो ये पूछ रहा है हु, किसने मारा, ठीक है। तो मैं दूसरे पर ब्लेम लगाऊंगा, तो मैं कहूँगा, मैं भी कहता हूँ हू, ओके। मैं भी इनको उलझाता हूँ कि मैं नहीं हूँ, ठीक है। तो मैंने भी पूछा कि कौन है, तो यहाँ पर कोई मेरा नाम भी लगा रहा है क्या? तो यहाँ पर देखो no don't believe me, okay. तो यहाँ पर एक बंदा जो है वो मेरे मेरे ऊपर नाम लगा रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अपने आप को बचा रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आपको बचाना होता है खुद को, ठीक है। दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगाना होता है, आपको एक तरह से झूठ बोलना होता है कि आप किलर नहीं हो, आप मतलब कि क्रूमेट हो, मतलब इन्हीं के साथ काम कर रहे थे। तो देख सकते हो, ये देखो इसने ब्लैक वाले समझ गया, मतलब ब्लैक वाला कि कमल इज़ इम्पोस्टर, पर मैं ब्लैक वाले को ब्लेम लगाऊंगा ताकि मैं बच सकूं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मैंने लिख दिया ब्लैक इज़ इम्पोस्टर। तो यहाँ पर देखो he is blame me because, ये देखो इस तरह से आपको ना नाम मतलब लगाना होता है, ठीक है। तो देखो अब मैं लिख देता हूँ he is impostor because he is impostor. तो इस तरह से आपको नाम लगाना होता है, ठीक है। नाम लगाने के बाद आपको एक टाइम पीरियड मिलता है, ठीक है। तो जल्दी से हम अब चलते हैं। देखो दो मिनट का टाइम मिलता है आपको डिस्कस करने के लिए, ओके गाइज। तो दो मिनट की डिस्कस करने के बाद आपको क्या करना है, आपको जल्दी से मतलब कि वोट करना होता है, ठीक है। तो वोट किस तरह से करते हैं, देखो गाइस मैसेज वाले ऑप्शन पे फिर से आप क्लिक करोगे तो ये छोटा हो गया, ओके। तो अब जिस पे भी आपको ब्लेम लगाना है उस पर आपको क्लिक करना है उस प्लेयर के ऊपर, ठीक है। और वहाँ पर टिक का ऑप्शन आता है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो देख सकते हो ब्लैक वाले को तीन लोगों ने वोट करा, तो ब्लैक वाला जो है वो स्पेसशिप से आउट हो गया है, ठीक है। बट यहाँ पर देखो लिखा आ गया ना we sniper was not the impostor, मतलब कि इसने नहीं मारा था पर ये गेम से बाहर हो चुका है। तो अब ये अगर मैसेज भी करेगा ना तो कोई बंदा नहीं पढ़ पाएगा, कोई इसका नहीं देख पाएगा मैसेज, ठीक है। तो इस तरह से होता है। तो अभी भी मैं सेफ़ हूँ, ठीक है। तो अब मैं इसको भी मार देता हूँ, ये भी आ गया है, ठीक है। तो चलिए इसको भी मारते हैं। तो हमारे पास शायद ज़्यादा प्लेयर नहीं थे, ओके, जिस वजह से ना मैं ये गेम लग रहा है जल्दी जीत जाऊँगा। तो यहाँ पर देखो इसको मैंने मार दिया, ठीक है। अब एक बंदा रह गया है, तो एक बंदा रह जाता है तो यहाँ पर हम जीत चुके हैं। इस तरह से जीतना होता है, ठीक है। तो मैंने सभी को उल्लू बना के मैंने किल कर दिया और मैं अकेला स्पेसशिप में हो गया। तो इस तरह से गाइज़ इसमें सबको मारना होता है, ठीक है गाइज़। देखा आपने कितना मस्त गेम है ये। तो इस तरह से खेलना होता है। तो अब मैं आपको क्रूमेट की तरह भी खेल कर दिखाता हूँ। वैसे गाइज़ ये एक गेम प्ले ही है, ठीक है। तो ये गेम प्ले की तरह लेना, साथ ही साथ मैं आपको सिखा भी दे रहा हूँ कि किस तरह से इस गेम को खेलते हैं। तो देख सकते हो इस तरह से।
तो अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर वेट कर सकता हूँ कि फिर से इसी गेम को खेलने के लिए यही सारे प्लेयर आएँ, पर मैंने वेट नहीं किया है तो मैं किसी दूसरे प्लेयर मतलब कि दूसरे को ज्वाइन करता हूँ, दूसरे गेम को। तो ये वाला फुल है तो इस तरह से ज्वाइन करना है। तो मैं ज़्यादातर पब्लिक वाला ही ज्वाइन करता हूँ, मैं खुद से क्रिएट नहीं करता हूँ, मेरे को दूसरे के गेम में ही मज़ा आता है। ओके, तो हम यहाँ पर किसी को भी ज्वाइन करते हैं। आप चाहें तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको खेल सकते हैं, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर ये ज्वाइन हो चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सारे आ चुके हैं, ओके। तो अब जल्दी जल्दी ज्वाइन हो जाते हैं। तो छः लोग तो आ चुके हैं, यहाँ पर आठ लोग ज्वाइन होंगे, ओके। तो यहाँ पर इस तरह से गेम होता है ये। तो चलिए अब छः लोग हो गए, दो लोग और आएंगे, उसके बाद हमारा जो गेम है वो स्टार्ट हो जाता है। तो इस तरह से गेम खेलना होता है गाइस। अगर आप क्रूमेट होते हो ना तो आपको इसमें टास्क कंप्लीट करने होते हैं, और अगर आप इम्पोस्टर होते हो तो आपको किसी को मारना होता है और अपना नाम दूसरे के ऊपर लगाना होता है, इल्ज़ाम दूसरे पर लगाना होता है, जिससे कि वो बाहर आ जाए और आप जीत जाओ। तो इस तरह से खेलना होता है। क्रूमेट भी जीत सकता है अगर आपने इम्पोस्टर को बाहर फेंक दिया तो। तो इस तरह से खेलना होता है। तो गाइज़ अब देख सकते हो यहाँ पर मेरे को फिर से चुप रहने के लिए बोल रहा है। इस बार मैं क्या बना हूँ, तो इस बार देखो गाइज़ मैं ना क्रूमेट बना हूँ, लेकिन इसमें से हमारे सभी प्लेयर में से एक बंदा इम्पोस्टर है जो कि किसी को भी मार सकता है, ठीक है गाइज़। तो इस तरह से ये गेम होता है, ओके। तो मैं अब टास्क वगैरह कंप्लीट करता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से टास्क वगैरह मिलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कोने में राइट साइड में सेटिंग के नीचे मैप दिख रहा है, ठीक है। तो उस पर क्लिक करके ना आप यहाँ पर टास्क कंप्लीट कर सकते हो। तो मेरे को एक टास्क दिख गया, तो चलिए यहाँ पर मेरे को एक फ़ाइल डाउनलोड करने के लिए बोला जा रहा है, तो चलिए मैं फ़ाइल को डाउनलोड करता हूँ। तो इस तरह से गाइस देखो फ़ाइल डाउनलोड हो रही है, ठीक है। तो ये हमारा फ़ाइल डाउनलोड हो चुका है और ये हमारा टास्क अभी अधूरा है, ठीक है। तो ये एरो बता रहा है कि मुझे दूसरी जगह जाना है इस टास्क को पूरा करने के लिए। तो चलिए हम जल्दी से चलते हैं, ओके। तो यहाँ पर देखो ये रहा, तो यहाँ पर इसको डाउनलोड करके अपलोड करना है, तो जल्दी से अपलोड करते हैं, ठीक है गाइस। देख सकते हो इस तरह से इसको अपलोड करना होता है, ओके। तो यहाँ पर फाइनली जो है ये अपलोड हो चुका है और ये हमारा टास्क कंप्लीट हो गया है। तो इस तरह से गाइस इसमें बहुत सारे टास्क होते हैं। देखिए यहाँ पर भी एक टास्क है, ये कार्ड को मेरे को स्वाइप करना है, ठीक है। तो ये मैं क्या कर रहा हूँ, too fast try again, okay. तो मैं फास्टली कर रहा हूँ तो इसलिए नहीं हो रहा है, तो चलिए धीरे से करता हूँ। तो ये मैंने धीरे से करा और ये हमारा टास्क कंप्लीट हो गया। तो ये हमारे दो टास्क कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है गाइज़। तो गाइज़ मेरे को बच के भी रहना होगा, क्योंकि अगर मैं अकेला रहा और कोई मतलब जो किलर है, इम्पोस्टर है, वो मेरे को मार भी सकता है। गाइज़ देख सकते हो ये मैप था जिसमें आपको आई आई लिखा हुआ नज़र जहाँ पर आएगा वहाँ पर आपके टास्क होंगे, वहाँ पर आपको टास्क कंप्लीट करना है। और गाइज़ ये देख रहे हो ये इमरजेंसी जो लिखा हुआ है ये बज़र होता है, यहीं पर आपको ना इमरजेंसी बज़र दबाना होता है। देखो गाइज़ ये रहा इमरजेंसी लिखा हुआ है ना, यही है मेन बज़र जिसको दबा कर ना लोग डिस्कशन करते हैं। तो इस बज़र को दबा दबाने के बाद सारे मतलब कि इम्पोस्ट मतलब जितने भी क्रूमेट होते हैं वो सभी आ जाते हैं और फिर मतलब कि डिस्कस करते हैं कि कौन किलर है, मतलब कौन इम्पोस्टर है।
तो गाइज़ ठीक है, इस तरह से होता है ये गेम। तो चलिए हम आपको करके भी दिखाते हैं कि किस तरह से आप भी कर सकते हैं। तो ये कैफेटेरिया रूम होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आना होता है, तो यहाँ पर देखो यूज़ लिखा हुआ था, यूज़ पर मैंने क्लिक करा। तो उसके बाद यहाँ पर जो है इस बज़र को मेरे को दबाना है, तो इमरजेंसी मीटिंग स्टार्ट। तो यहाँ पर अब मुझे डिस्कस करना है कि कौन किलर है, ठीक है। फ़िलहाल तो मेरे को भी नहीं पता है कि कौन किलर है, ओके। तो मैं यहाँ पर पूछ लेता हूँ कि हु एनीबडी नो, ओके। तो यहाँ पर मैंने भेज दिया है। अब देखते हैं कि कौन किस पर ब्लेम लगाता है, ठीक है। तो यहाँ पर नो I don't know, मेरे को नहीं पता। वो भी बंदा मेरे से पूछ रहा है हु, तो मैंने कह दिया नो I don't know, मेरे को भी नहीं पता कि कौन इम्पोस्टर है। तो इस तरह से गाइज ब्लेम करना होता है, दूसरे पर इल्ज़ाम लगाना होता है, जिस तरह से मैं लगा रहा हूँ। मतलब मैंने नहीं लगाया अभी, मतलब कि लगा, मतलब लगाया था ना इससे पहले, इम्पोस्टर था तब, तो इस तरह से लगाना होता है। तो यहाँ पर एनी आइडिया, तो देखो एंड कमल क्या कह रहा है, ये मेरा नाम क्यों लगा रहा है, ये एक बंदा ब्लू को कह रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ब्लू को कह रहा है, कोई किसी को कह रहा है, पर हमें किसी को भी नहीं पता है कि कौन किलर है। तो गाइज़ इसी तरह से खेलना होता है, आपको बच के कोई अकेला बंदा मिल जाए तो उसको वहाँ पर किल करना होता है और फिर भाग के आना होता है। बहुत ही मस्त गेम है गाइज़, खेलोगे ना तो आपको भी मज़ा आ जाएगा। आप तो जानते हो कितने बड़े बड़े यूट्यूबर्स खेलते हैं इस गेम को, तो आप भी खेल सकते हो। तो मैंने भी इसी तरह से आपको खेल के दिखा दिया कि किस तरह से ये गेम को खेला जाता है, ओके। तो यहाँ पर हमारी डिस्कशन अभी भी चल रही है, ओके ब्लू, ओके। तो मैं ब्लू को वोट कर देता हूँ, ठीक है गाइस। पर ब्लू वोट नहीं कर पाया, पर फिर भी ज़्यादातर लोगों ने ब्लू को वोट करा तो उसको बाहर कर दिया गया है। तो देख सकते हो यहाँ पर लिखा आ गया कि ये इम्पोस्टर नहीं था, मतलब ब्लू बे मतलब में बाहर हो गया है, ठीक है। पर यहाँ पर एक बंदा तो इम्पोस्टर है, अब वो कौन है वही पता करना है हमें, ठीक है। तो यहाँ पर कौन हो सकता है इम्पोस्टर? बंदे मतलब ऐसे घूमते हैं कि यार वो बिल्कुल लगते ही नहीं है इसमें कि कौन हो सकता है इम्पोस्टर। बस यही है कि हम अकेले में ना पकड़े जाएं, ठीक है। तो ये गाइस देख सकते हो मैं इसके पीछे पीछे जा रहा हूँ। ये रेड वाला तो नहीं है ना इम्पोस्टर, डर भी लग रहा है। बंदा घूमे जा रहा है, टास्क वगैरह तो कंप्लीट नहीं कर रहा है ये, पता नहीं टास्क मगर कहीं कहीं पे मिलता है। तो यहाँ पर देख सकते हो गाइस ये मैं यहाँ पे आ गया हूँ और भाई साहब इसने देखो मेरे को मार दिया। और देखो ब्लू वाले को भी पता चल गया कि किसने मारा है। और देख सकते हो गाइस मैं बन गया आत्मा, भूत बन गया। अब मैं कुछ भी करूँगा, मैं इमरजेंसी डोर ये बेल भी नहीं दबा सकता, बज़र, ठीक, डेड बॉडी रिपोर्टेड दबा दिया यार, दब गया, चलो कोई नहीं। अब यहाँ पर देख सकते हो गाइस मैं सिर्फ रिपोर्ट कर सकता हूँ, पर यहाँ पर मैं कुछ भी बोलूँगा तो मेरी कोई नहीं सुनने वाला है, क्योंकि मेरा मैसेज किसी को दिखेगा ही नहीं, ठीक है। फिर भी मैं आपको टाइप करके दिखा देता हूँ कि किस तरह से मैं टाइप करता हूँ, ओके। तो यहाँ पर मैंने ओके ब्लू लिख रखा है, तो मैं चलिए इसको रेड करता हूँ।
रेड। ओके, अब मैं यहाँ पर भेजता हूँ, देखो यहाँ पर मेरे कट आ रहा है, मतलब कट का निशान आ रहा है, मतलब कि मैं वोट नहीं, मतलब कि मैं किसी से डिस्कशन नहीं कर सकता क्योंकि मैं यहाँ से मर चुका हूँ, किल हो चुका हूँ। तो मैं कैसे, मेरी आत्मा मतलब कैसे डिस्कशन करेगी भाई। तो इसलिए अब देखो ये दोनों, ये सब मतलब बातें कर रहे हैं, not me. ये देखो रेड वाला कितना चालू बन रहा है कि ये ये नहीं है मतलब इम्पोस्टर, इसने नहीं मारा है। तो यहाँ पर ये येलो वाला पूछ रहा है हु सी, मतलब कि ये बोल रहा है कि देखो कौन है फिर। तो यहाँ पर ये देखो अब ये किसी और के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा है। तो गाइज़ इस तरह से ये गेम को ना खेला जाता है, किसी दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगाना होता है। बहुत ही मज़ेदार गेम है गाइज़, अगर आप खेलोगे तो आपको भी बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। ठीक है गाइज़, तो यहाँ पर तो मेरा नाम तो नहीं लगाया ना, मेरा नाम क्या करेंगे लगाकर, मैं तो मर चुका हूँ already. Me see the body, okay. तो एक बंदे ने बॉडी देखी है, तो यहाँ पर देखो वाइट वाले को बाहर कर दिया है, जो कि इम्पोस्टर नहीं था फिर भी उसको बाहर कर दिया है। पर गाइज़ यहाँ पर इसको बाहर करने के साथ साथ ये रेड वाला जो है ये जीत चुका है। सो गाइज़ इसी तरह से ये गेम को खेला जाता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि आप मेरे लेटेस्ट गेम प्ले वीडियो सबसे पहले देख सको। आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।